जहां एक तरफ पहाड़ी कम्युनिटी के लोग शेड्यूल्ड ट्राइब स्टेटस की डिमांड रख रहे हैं, वहीं दूसरी तरफ क्या आपको मालूम है कि अब पहाड़ी स्पीकिंग सर्टिफिकेट मिलना भी मुश्किल हो जाएगा? वो इसीलिए क्योंकि एक तहसीलदार ये कहते हैं कि हमारे लिए ये असर्टन करना मुश्किल हो गया है कि आखिर कौन पहाड़ी है और कौन पहाड़ी नहीं है, क्योंकि इसकी कोई डेफिनेशन हमें नहीं मिल पा रही। बात करें तो आप जानते हैं कि सरकार ने पहाड़ी स्पीकिंग पीपल को रिजर्वेशन दी 4%, और वो रिजर्वेशन थी डायरेक्ट रिक्रूटमेंट में, प्रोफेशनल इंस्टीट्यूशंस में, पोस्ट ग्रेजुएट कोर्सेज में। इसको लेकर एक नोटिफिकेशन 20 अप्रैल 2020 को जारी की गई थी सोशल वेलफेयर डिपार्टमेंट के द्वारा, जिसमें एलिजिबिलिटी भी बताई गई थी कि आखिर कौन लोग इस पहाड़ी स्पीकिंग पीपल की ये जो रिजर्वेशन है उसके लिए एलिजिबल होंगे। और रूल नंबर 21 में वो पूरा क्राइटेरिया भी बताया गया था। लेकिन पिछले दिनों जब डिमांड ये उठी कि जो पीओजेके के रेफ्यूजीज हैं, क्योंकि उनमें से भी वो लोग हैं जो लोग पहले पुंछ के रहने वाले थे, वो पुंछ जो पाकिस्तान के कब्जे में हैं, लेकिन उनकी भाषा भी जो है वो कहते हैं हमारी भाषा भी तो पहाड़ी है, क्या हम पहाड़ी स्पीकिंग पीपल की कैटेगरी में आते हैं या नहीं आते हैं? इसको लेकर कुछ दिनों पहले उनकी मुलाकात डिविजनल कमिश्नर जम्मू से भी हुई, जिसके बाद उन्होंने एक पहाड़ी स्पीकिंग सर्टिफिकेट को लेकर तहसीलदार आर एस पुरा से ये पूछा कि आखिर आप पहाड़ी स्पीकिंग सर्टिफिकेट जो है वो किस बिना पर जारी कर रहे हैं और इन्हें जारी क्यों नहीं हो पा रहा। उसके जवाब में तहसीलदार आर एस पुरा ने ये चिट्ठी जो है वो डिप्टी कमिश्नर जम्मू को लिखी है, जिसमें उन्होंने ये कहा है कि क्लैरिफिकेशन उन्होंने मांगी है पहाड़ी स्पीकिंग पीपल के सर्टिफिकेट को लेकर। ये कहा है कि आपके नोटिस में ये बात लाना चाहूंगा कि कई सारे ऐसे एप्लीकेंट्स हैं जो तहसीलदार के दफ्तर को अप्रोच कर रहे हैं पहाड़ी स्पीकिंग पीपल सर्टिफिकेट की इशुएंस को लेकर, लेकिन जो सर्कुलर इंस्ट्रक्शंस हैं एसओ 127 20 अप्रैल 2020 की, जिसमें क्राइटेरिया बताया गया है कि किस बिना पर सर्टिफिकेट जारी किया जाएगा, वो स्पेसिफिक नहीं है। स्पेशली क्राइटेरिया जिसमें मेंशन किया गया है कि पहाड़ी क्लैन कम्युनिटी और ट्राइब, उसे आइडेंटिफाई कैसे करना है ये डिफाइन नहीं किया गया है। उसके अलावा जो क्राइटेरिया दिया गया है ये कि क्या एप्लीकेंट को पहाड़ी लैंग्वेज आनी चाहिए, उसकी मदर टंग पहाड़ी होनी चाहिए। तो तहसीलदार का ये कहना है कि हम कैसे असर्टन करें, कैसे मालूम करें कि इनकी भाषा पहाड़ी ही है, कैसे मालूम करें कि इनकी मदर टंग जो है वो पहाड़ी ही है, ये जो है वो डिफाइन नहीं किया गया है। इस जो पॉइंट्स बताए गए इसके चलते ऑफिस इस पोजीशन में नहीं है कि वो ये सर्टिफिकेट एप्लीकेंट्स को जारी कर सके। इस वजह से आपके साथ ये मैटर टेकअप किया जाता है ताकि इसको लेकर, इस सर्टिफिकेट को लेकर थोड़ी सी क्लैरिफिकेशन जारी की जाए। अब आपको बताते हैं कि वो जो नोटिफिकेशन 20 अप्रैल 2020 को आई थी, उसमें रूल नंबर 21 में जहां पर डिफाइन किया गया कि किन लोगों को लाभ मिलेगा इस 4% रिजर्वेशन का, उसमें क्या मेंशन किया गया था, क्या एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया था। क्राइटेरिया था कि कोई भी व्यक्ति जो बेनिफिट क्लेम कर रहा है पहाड़ी स्पीकिंग पीपल कैटेगरी का, वो मेंबर होना चाहिए पहाड़ी क्लैन कम्युनिटी या ट्राइब का, हैविंग डिस्टिंक्ट कल्चरल, एथनिक और लिंग्विस्टिक आइडेंटिटी। लेकिन आइडेंटिफाई कैसे करना है कि कोई व्यक्ति पहाड़ी तबके से बिलोंग करता है या नहीं करता है, वो आइडेंटिफिकेशन का क्राइटेरिया मेंशन नहीं है। उसके अलावा ये कहा गया, दूसरी एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया ये भी है कि he must be speaking Pahari language and his mother tongue must be Pahari. तो पहाड़ी लैंग्वेज आनी भी चाहिए और उनकी मदर टंग भी जो है पहाड़ी होनी चाहिए। अब पीओजेके के रेफ्यूजीज की आर्ग्यूमेंट ही यही है कि पहाड़ी लैंग्वेज हम बोलते भी हैं, हमारी मदर टंग भी पहाड़ी है, हम क्यों एलिजिबल नहीं होंगे। तीसरी बात ये कि उनका कोई जो प्रूफ है, Aadhaar card, voter card, domicile certificate, ये कोई प्रूफ भी उन्हें साथ में मेंशन करना है। और आखिर में जो पॉइंट है उसमें ये कहा गया है कि तहसीलदार वो अथॉरिटी होगा जो सर्टिफाई करेगा क्लेम लोगों के जो कह रहे हैं कि हम इस कैटेगरी में बिलोंग करते हैं। फिर रेवेन्यू अथॉरिटी ये सर्टिफिकेट जारी कर देगी आफ्टर ड्यू डिलिजेंस। लेकिन वहीं तहसीलदार आरएस पुरा ये सवाल पूछ रहे हैं डिप्टी कमिश्नर से कि क्राइटेरिया तो बता दिया गया कि पहाड़ी तबके से बिलोंग करना चाहिए, पहाड़ी लैंग्वेज आनी चाहिए, पहाड़ी मदर टंग होनी चाहिए, हमें बताएं हम आइडेंटिफाई कैसे करें कि कोई पहाड़ी तबके से बिलोंग करता है या नहीं करता है, हम आइडेंटिफाई कैसे करें कि वो पहाड़ी लैंग्वेज बोलता है या पहाड़ी उसकी मदर टंग है या नहीं है। तो ये जो है ये सवाल उन्होंने डिप्टी कमिश्नर से पूछा है। इस सवाल के पूछने के बाद एक और चीज जो है उस पर सवालिया निशान खड़ा हो जाता है, वो ये कि अभी तक जितने भी पहाड़ी स्पीकिंग सर्टिफिकेट जारी किए गए वो किस बिना पर जारी किए गए, वहां पर तहसीलदार ने क्या क्राइटेरिया अपनाया आइडेंटिफाई करने के लिए कि कोई व्यक्ति पहाड़ी क्लैन से, पहाड़ी तबके से बिलोंग करता है या नहीं करता है, पहाड़ी लैंग्वेज बोलता है या नहीं बोलता है, और पहाड़ी लैंग्वेज अगर बोलता है तो क्या मदर टंग उनकी पहाड़ी है या नहीं है। तो ये असर्टन करने के लिए उन्होंने क्या क्राइटेरिया अपनाया जब तहसीलदार आरएसपुरा को नहीं मालूम चल रहा कि किस क्राइटेरिया को अपना के कैसे सर्टिफाई किया जाए कि कोई पहाड़ी है या नहीं है। इसी पहाड़ी के आइडेंटिफिकेशन को लेकर ये जो जतिन रैना, वो भी एक पीओजे के रेफ्यूजी हैं, उन्होंने भी, क्योंकि पहाड़ी स्पीकिंग सर्टिफिकेट को लेकर वो भी एक लड़ाई लड़ रहे हैं, उन्होंने भी ये कहा कि हम ये सवाल पूछना चाहते हैं कि इस नोटिफिकेशन में जो रूल बनाए गए उसमें कोई डिस्ट्रिक्ट आइडेंटिफाई नहीं की गई, कोई लोकेशन आइडेंटिफाई नहीं की गई, कोई जगह आइडेंटिफाई नहीं की गई, कोई कास्ट आइडेंटिफाई नहीं की गई। तो इसके चलते अगर हम पीओजेके के जो रेफ्यूजीज हैं वो भी जो उनका पहले स्टेट सब्जेक्ट हुआ करता था और अभी भी उनके पास वो पुराने स्टेट सब्जेक्ट, पुराने कागजात हैं, उसमें अगर उनका एड्रेस उस पुंछ का है जो पुंछ अब पाकिस्तान के कब्जे वाले जम्मू कश्मीर में है, और साथ ही में उनकी लैंग्वेज अगर वो कहते हैं हम भी पहाड़ी बोलते हैं, हमारी मदर टंग भी पहाड़ी है, तो वो क्यों एलिजिबल नहीं हो इस पहाड़ी स्पीकिंग सर्टिफिकेट के लिए। और पहाड़ी स्पीकिंग सर्टिफिकेट की जहां तक बात है, तो किस तरीके से, तहसीलदार का भी सवाल जो है वो बिल्कुल जायज़ है कि किस तरीके से वो सर्टिफाई करें कि कोई पहाड़ी है या कोई पहाड़ी नहीं है, कोई पहाड़ी बोलता है या कोई पहाड़ी नहीं बोलता। तो उन्होंने भी ये मांगा है डिप्टी कमिश्नर से कि कोई क्लैरिफिकेशन जारी की जाए, कोई डिटेल्स बताई जाए कि हम आखिर आइडेंटिफाई करें तो कैसे आइडेंटिफाई करें। लेकिन वहीं इस पर सवाल बन जाता है उन सभी सर्टिफिकेट्स को लेकर जो इशू हो चुके हैं कि वो किस कायदे से इशू किए गए, किस तरीके से उधर आइडेंटिफाई किया गया कि कोई पहाड़ी तबके से है या नहीं है। और आने वाले समय में भी जहां एक तरफ पहाड़ी तबके के लोग शेड्यूल ट्राइब स्टेटस की डिमांड कर रहे हैं, वहां कंफ्यूजन में ये बात पड़ गई है कि आखिर आप कैसे डिफाइन करेंगे कि कोई पहाड़ी है या कोई पहाड़ी नहीं है, जब तक कोई ट्राइब, कोई क्लैन आइडेंटिफाई नहीं किया जा सकेगा। और वहीं जो ऑफिशियल्स हैं, जो एडमिनिस्ट्रेशन के लोग पहाड़ी स्पीकिंग सर्टिफिकेट जारी करना चाहते हैं, वो आइडेंटिफाई अगर नहीं कर पा रहे कि कौन पहाड़ी है कौन पहाड़ी नहीं है, तो अगर शेड्यूल ट्राइब स्टेटस की डिमांड है, शेड्यूल ट्राइब स्टेटस मांगा जा रहा है, वहां पर आइडेंटिफाई कैसे किया जाएगा कि इस पहाड़ी तबके की इस ब्रॉड डेफिनेशन में कौन लोग शामिल हैं और कौन लोग इससे बाहर हैं। और वहीं क्या अब ये मुमकिन हो पाएगा जम्मू कश्मीर में कि जो पीओजेके के रेफ्यूजीज हैं इन्हें भी पहाड़ी स्पीकिंग सर्टिफिकेट इशू किया जाए?